हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में career bhai में। दोस्तों आज बात कर रहे हैं कि Thailand के अंदर जो है वो आप work permit कैसे पाएंगे। तो दोस्तों इसकी पूरी जो procedure होती है वो मैं आपको बताने वाला हूं और साथ ही साथ कौन से कौन से डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं ये सब कुछ भी हम इसके बारे में चर्चा करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो दोस्तों इंतजार किस बात का कर रहे हैं, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप ऐसे ही नए नए वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपको काम करना है तो आपको पहले नॉन इमिग्रेंट वीसा भी लेना पड़ेगा और उसके बाद work permit के लिए भी अप्लाई करना पड़ेगा और तभी आप यहाँ पर काम कर सकते हैं। तो सबसे पहली शुरुआत होती है नॉन इमिग्रेंट वीसा लेने से और उसके बाद जो है तो वो आपका work permit महज सात दिनों के भीतर आ जाता है। तो work permit की उतनी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। हो सकता है कि work permit के लिए आपकी जो कंपनी है वो ही आपकी तरफ से अप्लाई करेगी, लेकिन ये जो नॉन इमिग्रेंट वीसा है इसके लिए आपको नज़दीकी आपकी जो थाईलैंडिश कॉन्सुलेट या एम्बेसी है वहाँ पर अप्लाई ज़रूर करना पड़ेगा। तो दोस्तों उसकी जो है वो भी procedure देख लेते हैं। यहाँ पर आपको कौन से कौन से डॉक्यूमेंट सबमिट करने पड़ेंगे। तो सबसे पहली बात तो दो फोटोज लगेंगे जो कि दो इंच बाय दो इंच के होंगे। ये साइज उन्होंने प्रिसाइजली वहां पर बताया हुआ है। इसके अलावा मेडिकल सर्टिफिकेट लगेगा जो कि ये स्टेट करता है कि आपको किसी भी तरीके की बीमारी यहाँ पर नहीं है और आ, कोई भी ऐसी बीमारी नहीं है जो कि फैल सकती है और आप पूरी तरीके से मेंटली और फिजिकली बिल्कुल फिट स्टेट में हो। इसके अलावा आपको आपका ओरिजिनल पासपोर्ट दिखाना पड़ेगा। इसके अलावा लेटर ऑफ एम्प्लॉयमेंट यानी कि वहाँ की कंपनी ने आपको जो भी कोई पोजीशन ऑफर की है तो उसके लिए आपको एक लेटर ऑफ एम्प्लॉयमेंट या हम कहें कि अपॉइंटमेंट लेटर ज़रूर दिया जाएगा, तो वो भी आपको वहाँ पर दिखाना पड़ेगा। इसके अलावा सर्टिफिकेट ऑफ डिग्री यानी कि जो भी आपकी पढ़ाई हुई है उससे रिलेटेड सारे कागजात जो है वो वहाँ पर उसकी कॉपी देनी पड़ेगी। इसके अलावा आप कहाँ पर रह रहे हैं Thailand के अंदर तो उसका भी एक प्रूफ देना पड़ेगा जिससे कि उनको ये पता चल सके कि आप बेघर नहीं हैं और आपके पास रहने का एक प्रॉपर ठिकाना है। अब बात कर लेते हैं कि एम्प्लॉयर को क्या-क्या देना पड़ता है। तो एम्प्लॉयर को देखिए कंपनी सर्टिफिकेट एंड ऑब्जेक्टिव्स ये देना पड़ेगा। इसी के साथ साथ लिस्ट ऑफ शेयर होल्डर्स यानी कि उस कंपनी में कितने शेयर होल्डर्स हैं। इसके अलावा application from VAT, withholding tax of the company, financial statement देना पड़ेगा, photocopy of the director's passport and work permit with signature affixed. तो जो कंपनी का ओनर है उसका पासपोर्ट भी देना पड़ेगा, उसके पास जो work permit है वो दिखाना पड़ेगा जिसके ऊपर सिग्नेचर भी हो।
इसके अलावा ऑफिस का मैप आपको देना पड़ेगा कि आपका ऑफिस एग्जैक्टली कहाँ पर है, तो उस एरिया का पूरा मैप देना पड़ेगा। इसके अलावा letter of employment stating position and salary of applicant, यानी कि जिसको वो लोग काम पर रख रहे हैं उसका जो एम्प्लॉयमेंट लेटर है वो भी वहाँ पर देना पड़ेगा, जिसके अंदर ये स्टेट किया होगा कि कौन से पोजीशन के लिए उस आदमी को हायर किया जा रहा है और उसकी सैलरी कितनी होने वाली है। तो ये इसलिए मांगा जाता है ताकि उनकी एक स्टैंडर्ड सैलरी उन्होंने सेट कर रखी है, तो उसके हिसाब से वो सैलरी होनी चाहिए वहाँ के कायदे कानूनों के हिसाब से। और आखिरी में एम्प्लॉयमेंट एग्रीमेंट आपको दिखाना पड़ेगा। तो एम्प्लॉयमेंट एग्रीमेंट जो है उसकी एक कॉपी जो आदमी काम करने वाला है उसकी तरफ भी भेजी जाएगी और एक कॉपी एम्प्लॉयर के पास भी रहेगी। तो हो सकता है कि जब आप नॉन इमिग्रेंट वीसा के लिए अप्लाई करेंगे तो ये एग्रीमेंट की जो कॉपी है वो भी आपको वहां पर दिखानी पड़ सकती है। तो दोस्तों कुल मिलाकर के ये इसका पूरा लेखा जोखा है कि अगर आपको वहां पर जाकर के काम करना है तो आपको वहां पर जो है वो non immigrant visa, working visa जो होता है उसके लिए अप्लाई करना है और आपका जो एम्प्लॉयर है वो Thailand से Work Permit के लिए आपके अप्लाई कर देगा और दोनों तरफ से जब क्लियरेंस आ जाएगा वहां से आपका Work Permit बन जाएगा और यहाँ से आपका वीसा बन जाएगा। उसके बाद ही आप वहां पर जाकर के काम करना शुरू कर सकते हैं। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की भी ज़रूर कोशिश करें।